आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे हिंदी व्याकरण की। आज हम लोग बात करेंगे सत्रह महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में, जो कि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो एक एक क्वेश्चन को बढ़िया से समझिएगा। तो चलिए, पहला आपका प्रश्न है, भाषा किसे कहते हैं? बात हो रही है लैंग्वेज की। मनुष्य अपनी बातों को जिस माध्यम से प्रकट करता है वो भाषा होता है। तो भाषा किसे कहते हैं? मनुष्य अपनी बातों को जिस माध्यम से प्रकट करता है उसे क्या कहते हैं? भाषा कहते हैं। अब समझिए, मान लीजिए आप कहें कि मुझे एक चॉकलेट चाहिए, तो या तो आप बोल करके मांगिएगा, नहीं तो लिख करके। तो ये दोनों क्या हो गया आपका? भाषा हो गया। तो भाषा आप समझ गए, मनुष्य अपनी बातों को जिस माध्यम से प्रकट करता है उसे क्या कहते हैं? भाषा कहते हैं, लैंग्वेज कहते हैं। अब आपका दूसरा प्रश्न है, वर्ण या अक्षर किसे कहते हैं? वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका कोई खंड या टुकड़ा नहीं किया जा सके। वर्ण या अक्षर किसे कहते हैं? वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका कोई खंड या टुकड़ा नहीं किया जा सके, जैसे अ, आ, ह्रस्वई, दीर्घई, क हलंत, ख हलंत, ग हलंत, घ हलंत इत्यादि। तो वर्ण या अक्षर आप समझ गए। वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका कोई खंड या टुकड़ा नहीं किया जा सके। बात करते हैं तीसरे प्रश्न की, वर्णमाला किसे कहते हैं? यानी बात हो रही है अल्फाबेट की। तो वर्णों के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णों के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। देखिए, हिंदी वर्णमाला में 52 बावन वर्ण या ध्वनियां है। जैसा कि वर्णमाला आप समझ गए, वर्णों के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में बावन वर्ण या ध्वनियां है। अब देखिए, वर्ण के कितने भेद होते हैं? तो वर्ण के दो भेद होते हैं, बिल्कुल मालूम है आपको। पहला आपका होता है स्वर वर्ण और दूसरा होता है व्यंजन वर्ण। वर्ण के कितने भेद? वर्ण के आपके दो भेद हो गए, पहला आपका स्वर वर्ण और दूसरा व्यंजन वर्ण। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की कि स्वर वर्ण किसे कहते हैं, यानी कि वॉवेल की बात हो जाए। जिस वर्ण का उच्चारण बिना किसी दूसरे की सहायता से हो उसे स्वर वर्ण कहते हैं।
स्वर वर्ण किसे कहते हैं? जिस वर्ण का उच्चारण बिना किसी दूसरे की सहायता से हो उसे स्वर कहते हैं। जैसे अ, आ, हरस्वई, दीर्घई, हरस्वऊ, दीर्घऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ये कितने होते हैं? ग्यारह। तो ये आपका हो गया स्वर वर्ण। जिस वर्ण का उच्चारण बिना किसी दूसरे की सहायता से हो तो उसे स्वर वर्ण कहते हैं। ये कितने होते हैं? ग्यारह। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें व्यंजन वर्ण कॉन्सोनेंट की। जो वर्ण स्वर की सहायता से बोला जाता है उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? जो वर्ण स्वर की सहायता से बोला जाता है उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। जैसे क हलंत, देखिए क हलंत में आपका क हलंत जोड़ अ बिल्कुल मालूम है आपको, ख हलंत, ग हलंत, घ हलंत इत्यादि। तो व्यंजन वर्ण क्या होता है? जो वर्ण स्वर की सहायता से बोला जाता है उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की कि व्यंजन वर्ण के मुख्यतः कितने भेद होते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो व्यंजन वर्ण के मुख्यतः पांच भेद होते हैं। कौन कौन? पहला आपका हो जाएगा स्पर्श व्यंजन, दूसरा अंतस्थ व्यंजन, तीसरा उष्म व्यंजन, चार नंबर आपका संयुक्त व्यंजन और पांचवा द्विगुण व्यंजन। देखिए व्यंजन वर्ण के मुख्यतः कितने भेद? पांच। पहला आपका स्पर्श व्यंजन, दूसरा अंतस्थ व्यंजन, तीसरा उष्म व्यंजन, चौथा आपका है संयुक्त व्यंजन और पांचवा द्विगुण व्यंजन। तो ये आपके हो गए छः। ये आपका छठा प्रश्न। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो स्पर्श व्यंजन की कुल संख्या कितनी है? तो आंसर हो जाएगा पच्चीस, क से लेकर म तक। स्पर्श व्यंजन की कुल संख्या कितनी है? पच्चीस, क से लेकर म तक। अगला आपका प्रश्न है आठ नंबर, अंतस्थ व्यंजन ये कितने होते हैं? चार, य, र, ल, व। अंतस्थ व्यंजन कितने? चार, य, र, ल, व। क्वेश्चन नंबर नौ की बात करें उसमें व्यंजन तो ये चार होते हैं, तालव्य श, मूर्धन्य श, दंत स, ह। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? तो चार होते हैं। ये आपका हो जाता है छ, त्र, ज्ञ, स्र। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें तो द्विगुण व्यंजन दो होते हैं। ये आपका हो जाएगा ढ़ और ढ।
बारह नंबर स्वर वर्ण के भेद, तो देखिए ह्रस्व स्वर चार होते हैं, अ, ह्रस्व इ, ह्रस्व उ तथा री। बात करें तेरह नंबर दीर्घ स्वर की, ये सात होते हैं, आ, दीर्घ ई, दीर्घ उ, ए, आई, ओ तथा औ। तो ह्रस्व स्वर कितने? चार। दीर्घ स्वर कितने? सात। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, मात्रा किसे कहते हैं, इनकी संख्या कितनी होती है? स्वर के संकेत चिन्ह को मात्रा कहते हैं। स्वर के संकेत चिन्ह को मात्रा कहते हैं। इनकी संख्या कितनी है? दस। स्वर के संकेत चिन्ह को मात्रा कहते हैं, इनकी संख्या कितनी है? दस। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, शब्द। अक्षरों की सही मेल को शब्द कहते हैं, जैसे न, म, क, नमक आपका हो गया। सोलह नंबर क्वेश्चन, शब्दों के भेद मुख्यतः दो आधार पर किए जाते हैं। कौन कौन? पहला आपका है उत्पत्ति के आधार पर और दूसरा रूपांतर के आधार पर। देखिए शब्दों के भेद मुख्यतः दो आधार पर किए जाते हैं, पहला आपका उत्पत्ति के आधार पर और दूसरा रूपांतर के आधार पर। सत्रह नंबर, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद? चार। पहला आपका तत्सम, दूसरा तद्भव, तीसरा देशज और चौथा विदेशज। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद? चार, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। तो ये आपके हो गए हिंदी व्याकरण के सत्रह इंपॉर्टेंट प्रश्न। अब इन क्वेश्चंस को आप अच्छी तरह से कॉपी में नोट कर लीजिएगा और यदि वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। ओके, धन्यवाद।